तो आज की ए वीडियो बैशलर्स ओफ साइंस के प्राक्टिकल्स के बारे में होने वाली है लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करिए और साथ ही में बैल आइकन को भी प्रेस कर लीजे ताकि इगनू से रेलेटिल लेटेस्ट अपडेट्स और इन्फरमेशन आपको सबसे बहले मिले तो जो भी स्टूडेंट्स इंद्रागांधी नैशनल ओपन उनिवरसिटी से बैस्टी यानि की बैशलर्स ओफ साइंस और बैशलर्स ओफ साइंस इन जनरल प्रोग्राम कर रही है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए एगनू देली टू रीजनल सेंटर ने प्राक्टिकल इग्जामिनेशन को लेकर एक और न्यू नोटिस रिलीस किया है जिसमें आपके प्राक्टिकल इग्जामिनेशन की डेट, टाइमिंग्स और सेंटर अल्रेडी मेंशन है बीएससी और बीएससीजी के प्राक्टिकल्स जनरली लाब में ही कंडग करवाया जाते है इसलिए सेंटर आपका स्वामी शरद्दनन्द कॉलेज ही पड़ा है जिसका सेंटर कोड है 0729 न्यू प्राक्टिकल इट शीट के अकॉर्डिंग 6 सब्जेक कोड्स के प्राक्टिकल 7 में 2022 से लेकर 27 में 2022 तक कंडग करवाया जाएंगे जिसकी टाइमिंग्स होगी सुबे 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक 6 सब्जेक कोड्स जिनके प्राक्टिकल कंड़क्ट होने वाले है वो है याद रहे कि प्राक्टिकल इग्जाम्स में अपियर होने के लिए आपको रेजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है बिना रेजिस्ट्रेशन के आप प्राक्टिकल इग्जाम्स के लिए एलिजिबल नहीं होंगे फॉर्म की लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है जो आपको सरिफ गूगल फॉर्म के थ्रू ही फिल करना है ध्यान रहे कि प्रायोर्टी पहले उन स्टूडेंट्स को दी जाएगी जिनका स्टडी सेंटर कोड 0729 है क्योंकि एट लास्ट प्राक्टिकल सेंटर उसी में होने वाला है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे सेंटर के स्टूडेंट्स इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते है अगर आपका दूसरा सेंटर 0729 के अलावा है तब भी आप इसके लिए एलिजिबल है ऐसा बिलकुल भी मत सोचना कि अगर आप रेजिस्ट्रेशन करवा लेंगे लेकिन प्राक्टिकल में अपियर नहीं होंगे तो आपको पास कर दिया जाएगा तो ऐसा बिलकुल नहीं होने वाला है क्योंकि प्राक्टिकल्स एटेंड करना सभी स्टूडेंट्स के लिए कंपल सरी है ये किसी भी स्टूडेंट्स के लिए औप्शनल नहीं है अगर आप अच्छे नंबर से पास होना चाहते है तो लास्ट इंपोर्टेंट पॉइंट जो आपको याद रखना है वो ये है कि प्राक्टिकल्स में अपियर होने के लिए आपको अपना अइडिन्टिटि कार लाना है बिना अईडि कार्ट के आपको प्राक्टिकल्स एटेंड नहीं करने दिया जाएगा इसके अलावा अगर आपको ignorance related कोई भी questions या queries हो तो आप हमें नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं हम सभी comments का reply करेंगे जिससे कि आपके जो भी doubts है वो clear हो जाएंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को like करिए और ऐसी informative वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले